श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विद्यते। श्री रामचरितमानस षष्ठ सोपान लंका कांड। कामदेव के शत्रु शिवजी के सेव्य, जन्म मृत्यु के भय को हरने वाले, काल रूपी मतवाले हाथी के लिए सिंह के समान, योगियों के स्वामी योगीश्वर, ज्ञान के द्वारा जानने योग्य, गुणों की निधि, अजय, निर्गुण, निर्विकार, माया से परे, देवताओं के स्वामी, दुष्टों के वध में तत्पर, ब्राह्मण वृंद के एकमात्र देवता, जाल वाले मेघ के समान सुंदर, श्याम, कमल के से नेत्र वाले, पृथ्वीपति राजा के रूप में परम देव श्री राम जी की मैं वंदना करता हूँ। शंख और चंद्रमा की सी कांति के अत्यंत सुंदर शीर वाले, व्याघ्र चरम के वस्त्र वाले, काल के समान अथवा काले रंग के भयानक सर्पों का भूषण धारण करने वाले, गंगा और चंद्रमा के प्रेमी, काशीपति, कलयुग के पाप समूह का नाश करने वाले, कल्याण के कल्पवृक्ष, गुणों के निधान और कामदेव को भस्म करने वाले पार्थिवपति वंदनीय श्री शंकर जी को मैं नमस्कार करता हूँ। जो सतपुरुषों को अत्यंत दुर्लभ कैवल्य मुक्ति तक दे डालते हैं और जो दुष्टों को दंड देने वाले हैं, वे कल्याणकारी श्री शंभु मेरे कल्याण का विस्तार करें। लव निमेष परमाणु जुग, बरस कल्प सरचंड, बसी ना मन ते ही राम को, कालो जासु को दंड। लव, निमेष, परमाणु, वर्ष, युग और कल्प, जिनके प्रचंड बाण हैं और काल जिनका धनुष है, हेमान, तो उन श्री राम जी को क्यों नहीं भजता? सिंधु वचन सुनी राम सचिव, बोली प्रभु अस कहेउ, अब विलंबो के ही काम करहूं, सेतु उतरे कटहूं। समुद्र के वचन सुन करके प्रभु श्री राम ने मंत्रियों को बुला करके ऐसा कहा, अब विलंब किस लिए हो रहा है? पुल तैयार करो जिसमें सेना उतरे। सुनहि भानु कुल केतु जामवंत कर जोरी कहे, नाथ नाम तव सेतु नर चढ़ी भव सागर तेरे। जामवंत ने हाथ जोड़ के कहा, हे सूर्य कुल के ध्वजा स्वरूप कीर्ति को बढ़ाने वाले श्री राम जी सुनिए, हे नाथ, सबसे बड़ा सेतु तो आपका नाम ही है, जिस पर चढ़ करके, जिसका आश्रय लेकर के मनुष्य संसार अपने समुद्र से पार हो जाते हैं। यह लघु जल्दी तरत कथि बारा, अस सुनी पुनि कह पवन कुमारा। प्रभु प्रताप वड़वा नल भारी, शो शिव प्रथम प्यो निधि बारी। फिर ये छोटा सा समुद्र पार करने में कितनी देर लगेगी? ऐसा सुनकर फिर पवन कुमार श्री हनुमान जी ने कहा, प्रताप प्रभु का प्रताप भारी समुद्र की आग के समान है। इसने पहले समुद्र के जल को सोख लिया था। ताव रिपु नारी रुदन जल धारा, भरेउ बहोरी भेउ तेहि खारा। सुनी अति उक्ति पवन सुत केरी, हर्षे कपि रघुपति तन हेरी। परंतु आपके शत्रुओं की स्त्रियों के आंसुओं की धारा से ये फिर भर गया और उसी से खारा भी हो गया। हनुमान जी की ये अत्युक्ति अर्थात अलंकार पूर्ण युक्ति सुनकर के वानर श्री रघुनाथ जी की ओर देख करके हर्षित हो गए। जामवंत बोले, दो भाई नल नील ही सब कथा सुनाई, राम प्रताप सुमिरी मन माही, करहूं सेतु प्रयास कछु नाही। जामवंत ने नल नील दोनों भाइयों को बुला करके उन्हें सारी कथा कह सुनाई और कहा, मन में श्री राम जी के प्रताप को स्मरण करके सेतु तैयार करो। राम प्रताप से कुछ भी परिश्रम नहीं होगा। बोली लिए कपि निकर बहोरी, सकल सुनहि बिमती कछु मोरी। रामचरण पंकज उर धरहूं, कोत हूं एक भालू कपि करहूं। फिर वानरों के समूह को बुला लिया और कहा, आप सब लोग मेरी कुछ विनती सुनिए। अपने हृदय में श्री राम जी के चरण कमलों को धारण कर लीजिए और सब भालू और वानर एक खेल कीजिए।
दाहू मरकट बिकट बरुथा, अनहु बिटप गिरहिन के जूथा। सुनी कपि भालू चली कही हुआ, जय रघुवीर प्रताप समूहा। विकट बानरों के समूह दौड़ जाइए और वृक्षों तथा पर्वतों के समूहों को उखाड़ लाइए। ये सुनकर के वानर और भालू हो हो हुंकार करके और श्री रघुनाथ जी के प्रताप समूह की अथवा प्रताप के पुंज श्री राम जी की जय पुकारते हुए चले। अति उतंग गिरि पादप लीलही लेही उठाई, आनी देही नल नीलही रचित सेतु बनाई। बहुत ऊंचे ऊंचे पर्वतों और वृक्षों को खेल की तरह ही उखाड़ करके उठा लेते हैं और ला ला कर नल नील को देते हैं। वे अच्छी तरह गढ़ कर सुंदर सेतु बनाते हैं। सैल विशाल आनी कपि देही, कंदुक एवं नल नील तिलेही। देखी सेतु अति सुंदर रचना, बेसी कृपा निधि बोले बचना। वानर बड़े बड़े पहाड़ ला ला कर देते हैं और नल नील उन्हें गेंद की तरह ले लेते हैं। सेतु की अत्यंत सुंदर रचना देख करके कृपा सिंधु श्री राम जी हंस करके वचन बोले, परम रम्य उत्तम ये धरनी, महिमा अमित जाई नहीं बरनी। करी हूँ यहाँ संधो थापना, मोरे हृदय परम कल्पना। ये यहाँ की भूमि परम रमणीय और उत्तम है, इसकी असीम महिमा वर्णन नहीं की जा सकती। मैं यहाँ शिव जी की स्थापना करूंगा, मेरे हृदय में ये महान संकल्प है। सुनी कपीस बहु दूत पठाए, मुनिवर सकल बोली ले आए। लिंग थापी विधिवत करी पूजा, शिव समान प्रिय मोहि न दूजा। श्री राम जी के वचन सुनकर के वानर राज सुग्रीव ने बहुत से दूत भेजे जो सब श्रेष्ठ मुनियों को बुला करके ले आए। शिवलिंग की स्थापना करके विधि पूर्वक उसका पूजन किया। फिर भगवान जी बोले, शिव जी के समान मुझको दूसरा कोई प्रिय नहीं है। शिव द्रोही मम भगत कहावा, सो नर सपने हूँ मोही न पावा। शंकर विमुख भक्ति चह मोरी, सो नारकी मोड़ गति थोरी। जो शिव से द्रोह रखता है और मेरा भक्त कहलाता है, वह मनुष्य सपन में भी मुझे नहीं पाता। शंकर जी से विमुख होकर के विरोध करके जो मेरी भक्ति चाहता है, वह नरकगामी मूर्ख और अल्प बुद्धि है। शंकर प्रिय मम द्रोही, शिव द्रोही मम दास, ते नर करही कल्प भरी, घोर नरक महुवास।
जिसको शंकर जी प्रिय हैं, परंतु जो मेरे द्रोही हैं एवं जो शिव जी के द्रोही हैं और मेरे दास बनना चाहते हैं, वे मनुष्य कल्प भर घोर नरक में निवास करते हैं। जे रामेश्वर दर्शनों करी हैं ते तनु तजी मम लोक सिधारही। जो गंगा जलो आनी चढ़ावी सो सायुज्य मुक्ति नर पावी। जो मनुष्य मेरे स्थापित किए हुए इन रामेश्वरम का दर्शन करेंगे, वे शरीर छोड़ करके मेरे लोक को जाएंगे और जो गंगा जल ला करके इन पर चढ़ावेगा वह मनुष्य सायुज्य मुक्ति पावेगा, अर्थात मेरे साथ एक हो जाएगा। होई अकाम को छल तजी सही, भक्ति मोरी तेहि शंकर देही। मम कृत सेतु जो दर्शन करही, सो बिनु श्रम भव सागर तरही। जो छल छोड़ करके और निष्काम होकर के रामेश्वर जी की सेवा करेंगे, उन्हें शंकर जी मेरी भक्ति देंगे और जो मेरे बनाए सेतु का दर्शन करेगा वह बिना ही परिश्रम संसार रूपी समुद्र से तर जाएगा। राम बचन सबके जिय भाए, मुनि मर निज निज आश्रम आए। गिरजा रघुपति के ये रीति, संतत करही प्रणत पर प्रीति। श्री राम जी के वचन सबके मन को अच्छे लगे। तदनंतर वे श्रेष्ठ मुनि अपने अपने आश्रमों को लौट आए। शिव जी कहते हैं, हे पार्वती, श्री रघुनाथ जी की यह रीति है कि वे शरणागत पर सदा प्रीति करते हैं। भादा सेतु नील नल नागर, राम कृपा जसु भीम उजागर। बुणही आनही बोरही जई, भय उपल बोहित समतई। चतुर नल और नील ने सेतु बांधा। श्री राम जी की कृपा से उनका यह यश सर्वत्र फैला। जो पत्थर आप डूबते हैं और दूसरों को डुबा देते हैं, वे ही जहाज के समान स्वयं तैरने वाले और दूसरों को पार ले जाने वाले हो गए। महिमा ये ना जल्दी कई बरनी, पाहन गुण ना कपिन कई करनी। ये ना तो समुद्र की महिमा वर्णन की गई है, ना पत्थरों का गुण है और ना वानरों की ही कोई करामात है। श्री रघुबीर प्रताप ते सिंधु तरे पाषाण, ते मति मंद जो राम तजी भजही जाई प्रभुवान। श्री रघुबीर के प्रताप से पत्थर भी समुद्र पर तैर गए। ऐसे श्री राम को छोड़ करके जो किसी दूसरे स्वामी को जाकर के भजते हैं, वे निश्चय ही मंद बुद्धि हैं।
बांधी सेतुवती सुदृढ़ बनावा, देखी कृपा निधि के मन भावा। चली सैन कछु बरनी न जाई, गर्ज ही मरकट भट समुदाय। नाल ने सेतु बाँध करके उसे बहुत मजबूत बनाया। देखने पर वह कृपा निधान श्री राम जी के मन को बहुत ही अच्छा लगा। सेना चली जिसका कुछ वर्णन नहीं हो सकता। योद्धा वानरों के समुदाय गरज रहे हैं। सेतु बंद डिग चढ़ी रघुराई, चितव कृपाल सिंधु बहुताई। देखन कहूँ प्रभु करना कंदा, प्रगट भई सब जलचर वृंदा। कृपाल श्री रघुनाथ जी सेतुबंध के तट पर चढ़ करके समुद्र का विस्तार देखने लगे। करुणा कंद, करुणा के मूल प्रभु के दर्शन के लिए सब जलचरों के समूह प्रकट हो गए, जल के ऊपर निकल आए। मकर नकर नाना झस ब्याला, सत जोजन तन परम विशाला। आई सेउ एक तिन्ही जे खाई, एकन के डरते पीड़े राही। बहुत तरह के मगर, घड़ियाल, मच्छ और सर्प थे, जिनके सौ सौ योजन के बहुत बड़े विशाल शरीर थे। कुछ ऐसे भी जंतु थे जो उनको भी खा जाए। किसी किसी के डर से तो वे भी डर रहे थे। प्रभु बिलोक ही टरही न टारे, मन हर्षित सब भय सुखारे। तिनकी ओट न देखिए बारी, मगन भय हरि रूप निहारे। वे सब वैर विरोध भूल करके प्रभु के दर्शन कर रहे हैं, हटाने से भी नहीं हटते। सबके मन हर्षित है, सब सुखी हो गए। उनकी आड़ के कारण जल नहीं दिखाई पड़ता। वे सब भगवान जी का रूप देख करके आनंद और प्रेम में मग्न होंगे। चला कटको प्रभु आयसु पाई, को कही सक कपि दल विपुलाई। प्रभु श्री रामचंद्र जी की आज्ञा पा करके सेना चली। वानर सेना की विपुलता, अत्यधिक संख्या को कौन कह सकता है। सेतु बंद भई भीड़ अति, कपि नभ पंथ उड़ाही। अपर जल चरन ही ऊपर चढ़ी, चढ़ी पार ही जाई। सेतु बंद पर बड़ी भीड़ हो गई। इसे कुछ वानर आकाश मार्ग से उड़ने लगे और दूसरे कितने ही जलचर जीवों पर चढ़ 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 कर पार जा रहे हैं।
आस कौतुक बिलोकी दो भाई, बिहंसी चले कृपाल रघुराई, सैन सहित उतरे रघुबीरा, कहीं न जाई कपि जूथा बीरा। कृपालु रघुनाथ जी तथा लक्ष्मण जी दोनों भाई ऐसा कौतुक देख करके हंसते हुए चले। श्री रघुवीर सेना सहित समुद्र के पार हो गए। वानरों और उनके सेनापतियों की भीड़ कहीं नहीं जा सकती। सिंधु पार प्रभु डेरा कीना, सकल कपिहनी कबु आयसु दीना। खाहूं जाई फल मूल सुहाए, सुनत भालो कपि चाता धाई। प्रभु ने समुद्र के पार डेला डाला और सब वानरों को आज्ञा दी कि तुम जाकर के सुंदर फल मूल खाओ। ये सुनते ही रीछ वानर जहां तहां दौड़ पड़े। सब तरु भरे राम हित लागी, ऋतु अरु कुरुति काल गति त्यागी। खाही मधुर फल बिटप हलावही, लंका सन्मुख शिखर चलावही। श्री राम जी के हित सेवा के लिए सब वृक्ष ऋतु कुऋतु समय की गति को छोड़ करके फल उठे। वानर भालू मीठे मीठे फल खा रहे हैं, वृक्षों को हिला रहे हैं और पर्वतों के शिखरों को लंका की ओर फेंक रहे हैं। जा कहूँ फिरत निशाचर पावही, घेरी सकल बहु नाच नचावही। दस नहीं काटी नासिका काना, कही प्रभु सुजसु देही सब जाना। घूमते घूमते जहां किसी राक्षस को पा जाते हैं तो सब उसे घेर करके खूब नचाते हैं और दांतों से उसके नाक कान काट करके प्रभु का शेष कह करके अथवा कहला करके तब उसे जाने देते हैं। जिनका नासा कान नहीं पाता, तिन्ह राम नहीं कहीं सब बातां। सुनो तो श्रवण बारिधि बंधाना, दस मुख बोली उठा कुलाना। जिन राक्षसों के नाक और कान काट डाले गए, उन्होंने रावण से सब समाचार कहा। समुद्र पर सेतु का बांधा जाना कानों से सुनते ही रावण घबरा करके दसों मुखों से बोल उठा, बांध्यो वन निधि नीर निधि जलधि सिंधु बारिश, सत्य तोय निधि कंपित उधति प्योधि नदीस। वन निधि नीर निधि जलधि सिंधु वारीश तोय निधि कंपति उदधि प्योधि नदीश को क्या सचमुच ही बांध लिया?
निज विकलता बिचारी बहोरी, बेसी गेहूं ग्रह करी भय भोरी। मंदोदरी सुनियो प्रभु आयो, कोत के ही पाथोधी बांधियो। फिर अपनी व्याकुलता को समझ करके ऊपर से हंसता हुआ भय को भुला करके रावण महल को गया। मंदोदरी ने सुना कि प्रभु श्री राम जी आगे हैं, उन्होंने खेल में ही समुद्र को बंधवा लिया है। कर गही पति ही भवन निज आने, बोली परम मनोहर बानी, चरण नाई सिरु अचलु रोपा, सुनही बचन पिय परिहरि कोपा। वे हाथ पकड़ करके पति को अपने महल में ला करके परम मनोहर वाणी में बोली, चरणों में सिर नवा करके उसने अपना आंचल पसारा और कहा, हे प्रीतम, क्रोध त्याग करके मेरा वचन सुनिए। नाथ बैरू कीजे ताही सो, बुद्धि बल सकी जीती जाही सो। तुम ही रघुपति ही अंतर कैसा, खलु खद्योत दिन कर ही जैसा। हे नाथ, वैर उसी के साथ करना चाहिए जिससे बुद्धि और बल के द्वारा जीत सके। आप में और श्री रघुनाथ जी में निश्चय ही कैसा अंतर है जैसा जुगनू और सूर्य में। अति बल मधु कैटभ जेहि मारे, महावीर दिति सुत संघारे, जेहि बलि बांधी सहज भुज मारा, सोई अब तेरू हरन मही भारा। जिन्होंने विष्णु रूप से अत्यंत बलवान मधुर कैटभ दैत्य मारे और वराह नरसिंह रूप से महान शूरवीर दिति के पुत्रों हिरण्याक्ष और हिरण्यकश्यप का संहार किया, जिन्होंने वामन रूप से बलि को बांधा और परशुराम रूप से सहस्त्रबाहु को मारा, वे ही भगवान पृथ्वी का भार हरण करने के लिए राम रूप में अवतीर्ण हुए हैं। तासु विरोध न कीजिए ना था, काल करम जीव जाके हाथा। हे नाथ, उनका विरोध मत कीजिए जिनके हाथ में काल कर्म और जीव सभी हैं। राम ही सोपी जानकी नाई, कमल पद मात, सुत कहूँ राज समर्पी, बन जाई भजी रघुनाथ। श्री राम जी के चरण कमलों में सिर नवा करके उनकी शरण में जाकर के उनको जानकी जी सौंप दीजिए और आप पुत्र को राज्य दे करके वन में जाकर के श्री रघुनाथ जी का भजन कीजिए।
नाथ दीन दयाल रघुराई, बाघों सन्मुख के ना खाई। चाहिए करण सो सब करी बीते, तुम सुर असुर चराचर जीते। हे नाथ, श्री रघुनाथ जी तो दीनों पर दया करने वाले हैं। सम्मुख शरण जाने पर तो बाघ भी नहीं खाता। आपको जो कुछ करना चाहिए था वह सब आप कर चुके। आपने देवता, राक्षस तथा चर चर सभी को जीत लिया। संत कहीं ही असी नीति दसानन, चौथेपन जाय ही नृप कानन। तासो भजनो कीजिए तह भरता, जो करता पालक संहरता। हे दसमुख, संत जन ऐसी नीति कहते हैं कि चौथेपन अर्थात बुढ़ापे में राजा को वन में चले जाना चाहिए। हे स्वामी, वहां वन में आप उनका भजन कीजिए जो सृष्टि के रचने वाले, पालने वाले और संहार करने वाले हैं। सोई रघुबीर परत अनुरागी, भजहु नाथ ममता सब त्यागी। मुनिवर जतनु करही जेहि लागी, भूप राजू तजी होही विरागी। हे नाथ, आप विश्व की सारी ममता छोड़ करके उन्हीं शरणागत पर प्रेम करने वाले भगवान जी का भजन कीजिए, जिनके लिए श्रेष्ठ मुनि साधन करते हैं और राजा राज्य छोड़ करके वैरागी हो जाते हैं। सोई कौशल अधीश रघुराया, आयु करण तो ही पर दाया। जो पिय मानहु मोर सिखावन, सुसु होई तिहु पुरी अति पावन। वही कौशल अधीश श्री रघुनाथ जी आप पर दया करने आए हैं। हे प्रीतम, यदि आप मेरी सीख मान लेंगे तो आपका अत्यंत पवित्र सुंदर यश तीनों लोकों में फैल जाएगा। अस कहीं नयन नीर भरी गही, पद कंपित गात। नाथ बजहूं रघुनाथ ही, अचल हुई अही बात। ऐसा कह करके नेत्रों में करुणा का जल भर करके और पति के चरण पकड़ करके कांपते हुए शीर से मंदोदरी ने कहा, हे नाथ, श्री रघुनाथ जी का भजन कीजिए, जिससे मेरा सुहाग अचल हो जाए।
तब रावण मैं सुता उठाई, कहे लाग खल निज प्रभुताई, सुनु ते प्रिया वृथा भय माना, जग जोधा को मोही समाना। तब रावण ने मंदोदरी को उठाया और वह दुष्ट उससे अपनी प्रभुता कहने लगा, हे प्रिय सुन, तूने व्यर्थ ही भय मान रखा है। बता तो जगत में मेरे समान योद्धा है कौन? वरुण, कुबेर, पवन, जम काला, भुजबल जिते सकल दिखपाला, देव दनुज नर सब बस मोरे, कवन हेतु उपजा भय तोरे। वरुण, कुबेर, पवन, यमराज आदि सभी दिक्पालों को तथा काल को भी मैंने अपनी भुजाओं के बल से जीत रखा है। देवता, दानव और मनुष्य सभी मेरे वश में हैं। फिर तुमको ये भय किस कारण उत्पन्न हो गया? नाना विधि ते ही कहे सी बुझाई, सभा बहोरी बैठी सो जाई। मंदोदरी हृदय अस जाना, काल बस्य उपजा अभिमाना। मंदोदरी ने उसे बहुत तरह से समझा करके कहा, किंतु रावण ने उसकी एक ही बात नहीं सुनी और वह फिर सभा में जाकर के बैठ गया। मंदोदरी ने हृदय में ऐसा जान लिया कि काल के वश होने से पति को अभिमान हो गया है। सभाई मंत्री ही ते ही भुजा, करब कवन विधि रिपु से झूझा। कही सचिव सुनु निशीचर नाहा, बार बार प्रभु पूछहूँ कहा। सभा में आकर के उसने मंत्रियों से पूछा कि शत्रु के साथ किस प्रकार से युद्ध करना होगा। मंत्री कहने लगे, हे राक्षसों के नाथ, हे प्रभु सुनिए, आप बार बार क्या पूछते हैं? कहो कवन भय करिय बिचारा, नर कपि भालू आहार हमारा। कहिए तो ऐसा कौन सा बड़ा भय है जिसका विचार किया जाए? भय की बात ही क्या है? मनुष्य और वानर भालू तो हमारा भोजन की सामग्री है। सबके वचन श्रवण सुनी, कहत प्रहस्त कर जोरी, नीति विरोध न करो प्रभु, मंत्र ही मति अति थोरी।
कानों से सबके वचन सुन करके रावण का पुत्र प्रहस्त हाथ जोड़ करके कहने लगा, हे प्रभु, नीति के विरुद्ध कुछ भी नहीं करना चाहिए। मंत्रियों में बहुत ही थोड़ी बुद्धि है। कही सचव सठ ठकुर सुहाती, नाथ न पुर आम ऐसी भांति, बारिधि नाधि एक कपि आवा, तासु चरित मन महु सब गावा। मैं सभी मूर्ख खुशामदी मंत्री ठाकुर सुहाती अर्थात मुंह देखी कह रही हैं, हे नाथ, इस प्रकार की बातों से पूरा नहीं पड़ेगा। एक ही बंदर समुद्र लांग करके आया था, उसका चरित्र सब लोग अब भी मन ही मन गाया करते हैं, उसको स्मरण किया करते हैं। छुदा ना रही तुम ही तब काहूं, जरत नगरो कस ना धरी काहूं। सुनत नीक आगे दुख पावा, सचिवन अस मत प्रभु ही सुनावा। उस समय तुम लोगों में से किसी को भूख नहीं थी। बंदर तो तुम्हारा भोजन ही है, फिर नगर जलाते समय उसे पकड़ करके क्यों नहीं खा लिया? इन मंत्रियों के स्वामी आपको ऐसी सम्मति सुनाई है जो सुनने में अच्छी है, पर जिससे आगे चल करके दुख पाना होगा। जेही बारिश बंधाऊं हेला, उतरेऊं सैन समेत सुबेला। सो भनु मनुज खाब हूं भाई, बचन कहीं सब गाल फुलाई। जिसने खेली खेल में समुद्र बांधा लिया और जो सेना सहित सुबेल पर्वत पर जा उतरा। हे भाई, कहो वह मनुष्य है जिसे कहते हो कि हम खा लेंगे। सब गाल फुला फुला कर पागलों की तरह वचन कह रहे हैं। तात बचन मम सुनो अति आदर, जानी मन गुण हूँ मोहि का, करी कादर। प्रिय बानी जे सुनही जे कहीं, ऐसे नर निकाय जग अहीं। हे तात, मेरे वचनों को बहुत आदर से बड़े गौर से सुनिए, मुझे मन में कायर मत समझिए।
जगत में ऐसे मनुष्य झुंड के झुंड बहुत दिख गए, जो प्यारी अर्थात मुंह पर मीठी लगने वाली बातें ही सुनते और कहते हैं। वचन परम हित सुनत कठोरे, सुनही जे कहीं ते नर प्रभु थोरे। प्रथम बसीठ पठऊ सनुनीति, सीता दई करहूं पुन प्रीति। हे प्रभु, सुनने में कठोर परंतु परिणाम में परम हितकारी वचन जो सुनते और कहते हैं वे मनुष्य बहुत ही थोड़े हैं। नीति सुनिए, उसके अनुसार पहले दूत भेजिए और फिर सीता जी को दे करके श्री राम से प्रीति मेल कर लीजिए। नारी पाई फिर जाही जो तो ना बढ़ाई रारी, नाही ना सन्मुख समर मही तात करिए हठ मारी। यदि वे स्त्री पाकर के लौट जाएं तब तो व्यर्थ झगड़ा मत बढ़ाइए, नहीं तो यदि ना फिरे तो हे तात सम्मुख युद्ध भूमि में उनसे हठपूर्वक डट करके मार काट कीजिए। ये मत जो मन हूँ प्रभु मोरा, वह प्रकार सुज सु जग तोरा। सुत सन कह दसकंठ रिसाई, असीमति सठ के ही ते ही सिखाई। हे प्रभु, यदि आप मेरी ये सम्मति मानेंगे तो जगत में दोनों ही प्रकार से आपका सुयश होगा। रावण ने गुस्से में भर करके पुत्र से कहा, अरे मूर्ख, मुझे ऐसी बुद्धि किसने तुझे सिखा दी? अभी ते उस ओर संशय होई, बेनु मूल सुत भ्यं धमोई। सुनी पितु गिरा पुरुष अति घोरा, चला भवन कहीं बचन कठोरा। अभी से हृदय में संदेह भी हो रहा है। हे पुत्र, तू तो बांस की जड़ में घुमाई हुआ, तो मेरे वंश के अनुकूल या अनुरूप नहीं हुआ। पिता की अत्यंत घोर और कठोर वाणी सुनकर के प्रहस्त ये कड़े वचन कहता हुआ घर को चला गया। हित मत तो ही न लागत कैसी, काल विवश कहूँ भेषज जैसी। संध्या समय जानी दस सीसा, भवन चले निरखत बुझ बीसा। हित की सलाह आपको कैसे नहीं लगती, आप पर कैसे असर नहीं करती? जैसे मृत्यु के वश हुआ रोगी को दवा नहीं लगती। संध्या का समय जान करके रावण अपनी बीसों भुजाओं को देखता हुआ महल को चला। लंका शिखर ऊपर अगारा, अति विचित्र ता होई खारा। बैठ जाई तेहि मंदिर रावण, लागे किन्नर गुण गण गावन। लंका की चोटी पर एक अत्यंत विचित्र महल था। वहां नाच गान का अखाड़ा जमता था। रावण उस महल में जाकर के बैठ गया। किन्नर उनके गुण समूह को गाने लगे। बाजही ताल पखाउज बीना, नृत्य करें अप्सरा परवीना। ताल करताल मृदंग और बीना बज रहे हैं। नृत्य में प्रवीण अप्सराएं नाच रही हैं।